नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे question number 4.10 class 11 physics NCERT solution कर रहे हैं। तो हमें क्वेश्चन क्या दिया है, ऑन एन ओपन ग्राउंड, एक ओपन ग्राउंड है, उसके ऊपर एक मोटरिस्ट है यानी कि मोटरसाइकिल चलाने वाला है जो कि एक ट्रैक को फॉलो कर रहा है और वो एक टर्न लेता है अपने लेफ्ट में by an angle 60 degree, 60 degree पर वो टर्न लेता है आफ्टर एवरी 500 मीटर। 500 मीटर के बाद वो हर एक 500 मीटर के बाद 60 डिग्री एंगल पर टर्न लेता है, यानी कि वो मुड़ता है। Starting from a given turn, हम एक क्या करेंगे, स्टार्टिंग करेंगे एक टर्न से। Specify the displacement of the motorist at the third, हमें क्या करना है, डिस्प्लेसमेंट निकालना है उसी मोटरिस्ट का थर्ड, सिक्स्थ और एट्थ टर्न पर, यानी कि तीसरे, छठे और आठवें टर्न पर हमें उसका डिस्प्लेसमेंट निकालना है। Compare the magnitude of the displacement, और हमें मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट को टोटल पाथ लेंथ जो उसने कवर की है उसके साथ कंपेयर करना है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास इस तरह की एक फिगर आ जाती है, यानी कि एक हेक्सागन हमारे पास आ जाती है। अगर हम ए से स्टार्ट करते हैं, यानी कि ए हो गया हमारा स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट हो गया। अब ये जो है 500 मीटर चलता है और टर्न लेता है कितने एंगल पर, 60 डिग्री एंगल पर, 60 डिग्री पे। तो इस तरह से जो है फिर से वो जो है 500 मीटर चला और फिर से उसने टर्न लिया, फिर से 500 मीटर चला, फिर से टर्न लिया, फिर से 500 मीटर चला, फिर से टर्न लिया, फिर से 500 मीटर चला, फिर से टर्न लिया, यानी कि इस तरह की एक हेक्सागन बन जाएगी इस तरह से करते करते। तो अब हमें क्या करना है, हमें जो है थर्ड, सिक्स्थ और एट्थ टर्न पर डिस्प्लेसमेंट निकालना है। पहले तो हम थर्ड टर्न देख लेते हैं कहाँ पर आएगा। तो यहाँ से स्टार्टिंग है तो फर्स्ट बी पे आ जाएगा, सेकंड सी पे आ जाएगा टर्न और थर्ड आ जाएगा डी पे, यानी कि जो थर्ड टर्न है वो हमारा डी पर बनता है, यानी कि ये है ए से डी हम मिला देते हैं इसको, और यहाँ से सी से भी एक जो है परपेंडिकुलर इसके ऊपर गिरा देते हैं। अब देखिए यहाँ पर मान लीजिए कोई पॉइंट ले लीजिए आप, जी ले लीजिए। अब यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट हमारा क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा ए डी, यानी कि ए से डी ये डिस्प्लेसमेंट होगा। और ए डी को अब आप क्या लिख सकते हैं, A G plus G D, यानी कि ए से जी तक का और जी से डी तक का। अब देखिए जो जी सी डी ट्रायंगल है, जो ट्रायंगल है हमारे पास डी सी जी, ये जो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल आप कह सकते हैं, यानी कि सारी भुजाएं इसकी बराबर हैं। तो डी सी 500 है अगर, तो जी डी भी 500 होगी, और ए जी ये जो है बिल्कुल मिड पॉइंट है इसका, तो ये भी 500 होगी, क्योंकि ये जो है हमारा इस तरह से देख सकते हैं इसके बराबर है। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा ये 500 प्लस 500, यानी कि ये आ जाएगा हमारा 1000। तो 1000 जो मीटर है वो हमारा मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट रहेगा ये थर्ड टर्न के लिए।
टोटल पाथ लेंथ देख लें, ये तो हमने मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट निकाला, टोटल पाथ लेंथ। अब डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, इनिशियल से फाइनल पॉइंट तक का जो हमारा दूरी है, तो ए डी होगी, जो कि हमने 500 प्लस 500 निकाले। अब टोटल पाथ लेंथ क्या होगा, ए से बी गया, बी से सी गया, सी से डी गया, यानी कि ए से बी 500, बी से सी 500 और सी से डी 500, यानी कि ये हो जाएगा हमारा 1500 मीटर। तो इस केस के लिए तो ये हो गया हमारा, ये तो हमारा थर्ड के लिए है, यानी कि जो थर्ड टर्न लिया है। अब ये देखते हैं जो आगे टर्न है इसका वो कौन सा है। थर्ड के बाद सिक्स्थ था, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, यानी कि ए पर ही वो दोबारा लौट कर आ गया। अब डिस्प्लेसमेंट अगर ए के ऊपर देखें, यानी कि ए पर आ गया है वो दोबारा, तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, ज़ीरो, क्योंकि इनिशियल से फाइनल पॉइंट जो है एक ही है, ज़ीरो। और जो टोटल पाथ लेंथ है, टोटल पाथ लेंथ वो कितनी हो जाएगी हमारी, अब ये 500 है और 6 साइड घूम के आया है, 1 2 3 4 5 6, तो यानी कि five sorry six into five hundred, यानी कि ये कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा, अगर टोटल पाथ लेंथ देखें हम, ये हो जाएगा 3000 मीटर। तो ये हो गया हमारा 3000 मीटर। तो ये आप समझे कि टोटल जो है ए पर जो है आया डिस्प्लेसमेंट तो जीरो, और टोटल पाथ लेंथ ये जो है इस तरह से 500 500 चल के 6 बार आया है, तो 3000 मीटर इसका हो जाता है जो पाथ लेंथ है। अब उसके बाद एट्थ था, यहाँ सिक्स्थ है, ए के पास जो है सिक्स्थ है, तो उसके बाद सेवन्थ और एट्थ, यानी कि वो ए से सी पर जाएगा एट्थ टर्न में। तो एट्थ टर्न के लिए वो कहाँ पर पहुँच गया, सी पर पहुँच गया, सी पॉइंट पर। इस आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे, या कहें कि मैग्नीट्यूड ऑफ अगर डिस्प्लेसमेंट आपको निकालें तो डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा आपके पास, जो आपको ए सी निकालना है, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, अगर हम इसको लिखें इस तरह से लिख सकते हैं, अंडर रूट ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर प्लस टू ए बी और इंटू बी सी। तो ये हम इसको लिख सकते हैं two A B into B C, और इसके साथ क्या आएगा कोस सिक्सटी डिग्री, क्योंकि एंगल ये सिक्सटी डिग्री है। तो ये हम इस तरह से डिस्प्लेसमेंट का ये फॉर्मूला लिख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर ए बी सी एक इस तरह की ट्रायंगल बनती है और मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट हमें निकालना है, तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। अब जो ए बी की वैल्यू है, बी सी की वैल्यू है, इनकी वैल्यू को हमें पुट कर देना है। ए बी की वैल्यू 500 है तो ये आ गई, बी सी की वैल्यू भी 500 है, इसका स्क्वायर आ गया, two into A B into जो बी सी है, यानी कि 500 इंटू जो है 500 कर देंगे, और कोस सिक्सटी क्या होता है हमारा, कोस सिक्सटी होता है वन बाई टू, तो कोस सिक्सटी की वैल्यू भी आप पुट कर देंगे। तो ये आपने सारी वैल्यूज पुट कर देनी है। अभी डिस्प्लेसमेंट निकाल रहे हैं बस।
तो उसके बाद जब आप इसको सोल्व करेंगे, सारे को सोल्व करेंगे तो आपके पास 866.03 मीटर आ जाएगा। जब आप इस सारे को सोल्व करेंगे और अंडर रूट को सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा। अब देखिए इस फिगर के अंदर ये तो हमने निकाल लिया कि डिस्प्लेसमेंट कितना है, A C magnitude of displacement. अब ये एंगल कितना है, ये एंगल भी हमें निकालना है। वैसे तो हमें ये क्लियर हो रहा है कि ये 60 है तो यहाँ पे ये 30 होगा लगभग। तो वैसे हम निकाल सकते हैं इसको, जो हमारे पास फॉर्मूला है, तो ये जो फॉर्मूले हैं चैप्टर के अंदर आप पढ़ सकते हैं। ये आ जाएगा टेन इनवर्स जो कि हमारे पास है 500 साइन 60 डिग्री आ जाएगा, डिवाइड बाय 500 प्लस 500 कोस 60 डिग्री आ जाएगा। ये जो है चैप्टर के अंदर आप फॉर्मूला देख सकते हैं और जब आप इसको सोल्व करेंगे ये 30 डिग्री आ जाएगा। बीटा का फॉर्मूला ये होता है हमारे पास। तो यहाँ पर हमने वैल्यूज पुट की और ये 30 डिग्री आ गया, यानी कि ये 30 डिग्री पर टर ये जो है इन दोनों के बीच में एंगल जो है ये 30 डिग्री एंगल है। तो ये भी अगर आपने निकालना है निकाल सकते हैं। उसके बाद देखिए ये तो हमने निकाला कि मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट और एंगल निकाला। अब टोटल पाथ लेंथ कितनी होगी, अगर हम टोटल पाथ लेंथ की बात करें तो टोटल पाथ लेंथ हमारे पास क्या हो जाएगी यहाँ पर, यहाँ पर देखिए पहले तो वो सिक्स साइड घूम कर आया है, एट्थ टर्न की बात हो रही है, एट्थ टर्न की, यानी कि ए तक तो छः इसने टर्न लिए, फिर सेवन बी और सी एट्थ तक आया वो, यानी कि 500 प्लस 500 इसमें और ऐड करना पड़ेगा एक बार पूरा घूम के, और 1000 उसके अंदर और ऐड कर दीजिए, यानी कि सिक्स इंटू फाइव हंड्रेड करके प्लस हज़ार कर दें उसके अंदर, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, ये 3000 और प्लस 1000 ये ये आ जाएगा, टोटल पाथ लेंथ आ, आ जाएगी हमारे पास 4000 आ जाएगी। तो 4000 मीटर जो है एट्थ टर्न के लिए बनता है और मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट 866.03 मीटर बनता है और 30 डिग्री के एंगल पर। तो इस तरह से जो है आप थर्ड, सिक्स्थ और एट्थ के लिए जो मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट है वो निकाल सकते हैं, टोटल पाथ लेंथ निकाल सकते हैं, सारी चीज़ें हम इसके अंदर निकाल सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।